हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। स्वागत आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION पे। और दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि delhi police constable का एग्जाम 14 नवंबर से स्टार्ट हुआ और 3 दिसंबर को ये पेपर खत्म हो चुका है। अब बच्चों को इंतजार है कि इसकी आंसर की कब तक आएगी, ताकि जल्दी से वो अपने आंसर की मिलाएं और अगर वो कट ऑफ के आसपास आ रहे हैं तो अपने फिजिकल की तैयारी शुरू कर दे। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि आपके आंसर की कब तक आएगी और कट ऑफ कितनी वेरी कर सकती है, क्या फिजिकल आपका जो 22 तारीख से जो नोटिस है क्या उसी दिन स्टार्ट होगा, तो उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो वीडियो को ध्यान से पूरा देखिए। दोस्तों, अगर आप एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं और मैथ और रीजनिंग का स्कोर बढ़िया तरीके से इंप्रूव करना चाहते हैं, अगर मैथ आपका कमजोर है या रीजनिंग में आप स्कोर नहीं कर पाते, तो हमारा मैथ और रीजनिंग का स्पेशल बैच, फाउंडेशन बैच है, केवल आपको दो सौ निन्यानवे रुपए मिल जाएगा। दोस्तों, इसके लिए हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। स्पेशल बैच है, मैथ और रीजनिंग का कंप्लीट सिलेबस आपको मिलेगा, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। आइए बात करते हैं delhi police constable 2023 के बारे में। तो अगर आप आंसर की आएगी तो उसका लिंक है वो जनरेट होगा, तो वो जो लिंक है आपको हमारे Telegram चैनल पे मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप उस Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जैसे कोई लेटेस्ट अपडेट आती है किसी भर्ती संबंधित हम वहां पे डाल देते हैं, तो आप उस Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। आइए बात करते हैं दिल्ली पुलिस के बारे में। तो आप जानते हैं जो इसका एग्जाम है दोस्तों आपका 14 नवंबर से लेके 14 नवंबर से स्टार्ट हुआ और 3 दिसंबर तक आपका पेपर चला। अभी हाल फिलहाल में जो 2023 में जो एग्जाम हुए हैं एसएससी के, चाहे वो सीपीओ है, चाहे सीजीएल है, ठीक है, सॉरी सीजीएल, ठीक है, सीजीएल है या सीएचएसएल है, ठीक है, एमटीएस है, तो इनकी जो आंसर की है दोस्तों एग्जाम से लगभग 4 से 5 दिन के अंदर आ गई थी। किसी के आंसर की 4 दिन बाद आई, किसी के आंसर की उसी दिन रिलीज हो गई थी। यानी कहने का मतलब है कि जब एग्जाम होता है तो उसके लगभग 4 से 5 दिन के अंदर आंसर की है और रिलीज हो जाती है। हालांकि delhi police constable 2020 का अगर आप पेपर देखोगे तो उसमें जो आंसर की थी लगभग 15 दिन के बाद आई थी दोस्तों। लेकिन इस बार आपको पता है कि थोड़ा सा जल्दी इन भर्तियों को कंप्लीट करवाने की कोशिश है डिपार्टमेंट के द्वारा भी, दिल्ली पुलिस डिपार्टमेंट और एसएससी के द्वारा भी, तो आंसर की उतना लेट नहीं आएगी। तो मेरे हिसाब से जो आंसर की है, जो दिल्ली पुलिस की जो आंसर की है दोस्तों, वो आपको देखने को मिल सकती है आज या कल दोस्तों, ठीक है। आंसर की आपको मिल जाएगी, आज 4 दिसंबर है, 4 दिसंबर या 5 दिसंबर को फाइनल आपकी जो आंसर की है वो रिलीज हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। लिंक है वो जनरेट हो चुका है और आज शाम या कल तक आपको डेफिनेटली आंसर की मिल जाएगी। क्लियर होगी बात। आइए बात करते हैं सेफ स्कोर के बारे में।
तो सेफ स्कोर क्या रह सकता है दोस्तों? तो देखिए एग्जाम जब देख के देखो, एग्जाम मैंने भी दिया है, पास भी किया है, आप में जिस बच्चे ने एग्जाम दिया है वो चीज को समझ भी रहा होगा मैं क्या कह रहा हूं। जब एग्जाम देख के एग्जाम से बाहर निकलता है बच्चा तो लगता है कि मैंने जो किया है बहुत अच्छा किया है, सबने अच्छा किया है, मेहनत सबने की है। लेकिन बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आपको लगता है कि आपके सही है, लेकिन उसका आंसर कुछ और मिलता है। कहने का मतलब अगर कोई बच्चा 80 भी अटेम्प्ट क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आ रहा है <clears throat> तो मान के चलिए अगर 70 क्वेश्चन उसके सही हैं और अगर 10 क्वेश्चन भी गलत हो रहे हैं तो दोस्तों आपको पता है कि 4 क्वेश्चन पे एक सही नंबर काट लिया जाएगा, तो ये बच्चा दोस्तों लगभग सड़सठ पॉइंट कुछ नंबर पे आ जाएगा, हाँ कि ना। तो वही चीज है कि आप जैसे कोई बच्चा कह रहा है कि जी 80 करके आए सारे मेरे सही है, ऐसा पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो कहने का मतलब जो सेफ स्कोर है वो क्या रह सकता है, तो सेफ स्कोर मैं यहां पे बता रहा हूं आपका रो स्कोर, ठीक है, रो स्कोर में बता रहा हूं क्योंकि ये जो आपकी कट ऑफ बढ़ेगी फिजिकल के लिए, चाहे फाइनल कट ऑफ चाहे फिजिकल के लिए, वो नॉर्मलाइजेशन के बाद जुड़ेगी, नॉर्मलाइजेशन जुड़ के फिर कट ऑफ आएगी। लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि रो स्कोर, क्योंकि अभी आपके पास नॉर्मलाइजेशन स्कोर थोड़ी है, आपके पास तो यही है कि जी मैं इतने क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आया हूं, इतने गलत है इतने सही है, ठीक है। जैसे आप हमारी जो दिल्ली पुलिस कट ऑफ की वीडियो मैंने बना रखी है उसमें नॉर्मलाइजेशन कट ऑफ भी मैंने बताई है, तो आप उसको भी देख सकते हो। लेकिन रो स्कोर की बात करें तो वो कितना जा सकता है, तो मेरे हिसाब से जनरल कैटेगरी में अगर आपका रो स्कोर मान लीजिए लगभग लगभग साठ के आसपास है, साठ से बासठ के आसपास ये रो स्कोर है दोस्तों, इस बात का ध्यान रखना। मेल, ठीक है, तो आप फिजिकल की तैयारी कर दीजिए। जैसे ओबीसी की मैं बात करूं तो ओबीसी की कट ऑफ भी लगभग जनरल के बराबर रहेगी, हो सकता है ज्यादा भी चली जाए, क्योंकि आप जानते हैं कि भैया फिर ओबीसी की तो वैकेंसी कम है, कैंडिडेट तेरह लाख ने फॉर्म भरा है, ठीक है, तो यहां पे दो नंबर कम कर सकते हो, अट्ठावन से साठ के आसपास, ये इतनी ही रहेगी। जैसे ईडब्ल्यूएस की बात करूं तो अभी अगर आपका स्कोर मान लीजिए बावन से पचपन नंबर भी आपके हैं तो आप फिजिकल की तैयारी में लग जाइए दोस्तों, ठीक है, क्योंकि जो बच्चा ये पचपन वाला है ये नॉर्मलाइजेशन के बाद पैंसठ तक भी चला जाएगा, इसकी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि नॉर्मलाइजेशन में नंबर आपके बढ़ेंगे, किसी के पांच बढ़ेंगे, किसी के सात बढ़ेंगे, किसी के आठ बढ़ेंगे दोस्तों, ठीक है। वही फीमेल की अगर मैं बात करूं तो फीमेल कैटेगरी अगर जनरल की मैं बात करूं तो अगर आपका भी स्कोर पचास से बावन के आसपास है, आराम से फिजिकल की तैयारी कीजिए, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है दोस्तों। वहीं ओबीसी की बात करूं तो अड़तालीस से पचास के आसपास अगर आपका स्कोर है फिजिकल में लग जाइए, ठीक है।
बहुत ज्यादा गैप रहेगा। ये आप मान के चलिए 50 से 52 तो ये नॉर्मलाइजेशन स्कोर बता दिया मैंने, ठीक है, फीमेल के लिए। मेल का तो ये रो स्कोर है, लेकिन फीमेल की इतनी कट ऑफ तो नॉर्मलाइजेशन के बाद ही बनेगी, रो स्कोर में इतनी कट ऑफ नहीं जाएगी दोस्तों, क्योंकि वैकेंसी आपकी 7547 है और जो फिजिकल के लिए क्वालिफाई करेंगे बच्चे उनकी संख्या आपको पता है कि 90,000 से ज्यादा है दोस्तों, ठीक है, 90,564 विद्यार्थी पास होंगे, बहुत बड़ा नंबर है। आप ये मत देखिए कि भैया फॉर्म तो 32 लाख ने भरा, 32 लाख में से आधे ही लोगों ने 50% ने पेपर दिया होगा, 17 से 18 लाख बच्चे पेपर में बैठे हैं, इससे ज्यादा नहीं बैठे हैं दोस्तों। इसमें भी 90,000 में आपको आना है तो 18 लाख में सारे पढ़ाकू नहीं है, आधे तो डबल फॉर्म वाले 3 बार फॉर्म भर दिया वो है। तो आपको बस अपनी वैकेंसी, अपनी काबिलियत पे भरोसा रखना है, फॉर्म कितने भरे गए, कितने बच्चों ने पेपर दिया, उस पर आपका कोई भी ध्यान नहीं होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। तो ये लगभग इतनी कट ऑफ आपकी रह सकती है, मतलब इससे दो दो नंबर कम ही कर लेना, कट ऑफ कम जाएगी फिजिकल के लिए। क्यों? क्योंकि जनरल कैटेगरी में अगर आपके मान लीजिए मेल में 60 नंबर बढ़ रहे हैं तो नॉर्मलाइजेशन जो स्कोर है वो 65 के आसपास हो जाएगा, मतलब 65 के आसपास कट ऑफ रहेगी जनरल कैटेगरी की, लेकिन वो नॉर्मलाइजेशन के बाद बनेगी। हम आपको बता रहे हैं रो स्कोर, समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो ये है बात Safe Score की कि मेल है तो 60 के आसपास अगर आपके नंबर है, फीमेल है तो लगभग लगभग 48 के आसपास अगर आपके नंबर है जनरल कैटेगरी में, तो आप अपने फिजिकल की तैयारी में लग जाइए। जो अन्य कैटेगरियां हैं दो दो तीन तीन नंबर कम कर लेना। जैसे फीमेल की मैं एसटी कैटेगरी की बात करूं तो अगर अभी आपका रो स्कोर मान लीजिए 40 से 42 भी है तो आराम से फिजिकल आएगा, लिख के ले लीजिए, ठीक है। आइए बात करते हैं, अब बात कर लेते हैं इस नोटिस की। तो इस नोटिस के अकॉर्डिंग तो भैया 22 दिसंबर से आपका फिजिकल स्टार्ट हो जाना चाहिए, ठीक है, 22 दिसंबर से आपका फिजिकल स्टार्ट हो जाना चाहिए। इस नोटिस के अकॉर्डिंग 10 तारीख को रिजल्ट आ जाएगा, 90,564 विद्यार्थी यहां पे पास होंगे और दोस्तों 5 जनवरी को तो फाइनल रिजल्ट आ जाएगा। और ये नोटिस दोस्तों यहां पे बिल्कुल सही है, ठीक है, यहां पे ऊपर हमने आधा ही नोटिस दिखाया है ये, तो इसमें मोहर भी लगी हुई है, ऑफिशियल नोटिस है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन बड़ी बात यह है कि क्या फिजिकल 22 तारीख से ही शुरू हो पाएगा, ये सवाल है। तो देखो एक चीज है, ये जो डेट है ये सारे के सारे कैसे हैं दोस्तों, टेंटेटिव हैं, ठीक है। ये क्या है कि दिल्ली पुलिस ने एसएससी को बताया, ठीक है, इंटरनल नोटिस है, दिल्ली पुलिस ने एक इंटरनल नोटिस सर्कुलेट किया, वो डिपार्टमेंट को भेजा और वो एसएससी को भी गया कि हम इस इस तारीख को ये इवेंट करवाना चाहते हैं, सारी चीजें तैयार कर ली गई हैं, तो अगर पॉसिबल होता है तो आप इन डेट्स के अकॉर्डिंग अपने इवेंट्स को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, शेड्यूल कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों पिछली बार जो दिल्ली पुलिस 2020 का जो पेपर हुआ था वो भी सेम डेट पे हुआ था, लेकिन उसका जो रिजल्ट है दोस्तों आपको पता है 15 मार्च को आया था, ठीक है, यानी एग्जाम से लगभग लगभग तीन महीने बाद, साढ़े तीन महीने बाद, क्योंकि कैंडिडेट उस समय भी 14 से 15 लाख बच्चों ने पेपर दिया था दोस्तों, वैकेंसियां भी अच्छी खासी थी, सड़सठ हजार बच्चों को पास किया था, यानी रिजल्ट में थोड़ा बहुत टाइम लगेगा। लेकिन अगर एसएससी दिल्ली पुलिस के अकॉर्डिंग चलते हैं कि सर दिल्ली पुलिस को जल्दी भर्ती कंप्लीट करवानी है, तब भी दोस्तों मान के चलिए कि लगभग लगभग 10 से 15 दिन का तो टाइम लगेगा ही लगेगा दोस्तों, ठीक है। हो सकता है कि भैया रिजल्ट आपका 10 तारीख को भी आ जाए, लेकिन जिस प्रकार से कैंडिडेट्स बैठ रहे हैं जो अन्य एग्जाम उनके रिजल्ट के हिसाब से, मेरे हिसाब से भैया पंद्रह, पंद्रह दिसंबर से लेके 20 दिसंबर के आसपास आपका रिजल्ट आएगा, ठीक है, ये रिजल्ट आएगा दोस्तों। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो आपका फिजिकल जो है ये मुझे नहीं लगता कि 22 दिसंबर से स्टार्ट होगा, ये आपका जनवरी में जाएगा। तो जनवरी में फिजिकल आपका हो सकता है कि 15-20 दिन आगे पीछे फिजिकल, आगे थोड़ी जाएगा, पीछे ही जाएगा। तो उस हिसाब से आप अपनी फिजिकल की तैयारी शुरू कर दीजिए, ठीक है। <clears throat> तो ये बड़ी अपडेट है। आंसर की आज शाम को या कल तक आपको देखने को मिलेगी। रिजल्ट आपका 10 तारीख को बहुत ज्यादा मुश्किल है, हो सकता है कि 15 से 20 दिसंबर के आसपास आपको फिजिकल मिल, मतलब रिजल्ट देखने को मिल सकता है। और फिजिकल 22 तारीख से पॉसिबल नहीं है क्योंकि रिजल्ट ही थोड़ा लेट होगा। दिल्ली पुलिस तो चाहती है हर हाल में कि हम भर्ती को जल्दी कंप्लीट करें, 20 जनवरी को आपको ज्वाइनिंग दे दें, लेकिन मुझे ऐसा लगता है क्योंकि बच्चे बहुत ज्यादा है, इतनी जल्दी फिजिकल भी इवेंट करवाना मुश्किल है, तो थोड़ा सा डिले होगा, लगभग 15 दिन पीछे आपका फिजिकल जाएगा दोस्तों। लेकिन आप अपनी तैयारी 22 दिसंबर के अकॉर्डिंग कीजिए, क्योंकि जब 22 दिसंबर को आप फिजिकल की तैयारी मान के करेंगे तो तैयारी अव्वल दर्जे की होगी, मेहनत भी आप ज्यादा करेंगे। अगर आप ये सोच के करेंगे कि फिजिकल थोड़ा पीछे जाएगा तो बहुत सारे बच्चे तो फिजिकली छोड़ दें, कर लेंगे यार डेट आएगी तब, तो उस बहम में नहीं रहना है। फिजिकल की तैयारी आज ही शुरू कर देनी है। अगर आपकी जनरल कैटेगरी में मेल है तो 60 नंबर के आसपास अगर आपका नंबर है, फीमेल है तो 50 नंबर आपके आसपास स्कोर है, फिजिकल में लग जाइए, डेफिनेटली फिजिकल आएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। फिजिकल की तैयारी कैसे करेंगे, ठीक है, और जो भी लेटेस्ट अपडेट आएगा वो आप टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लेना। फिजिकल की तैयारी के लिए हम एक स्पेशल गाइडेंस से भरा वीडियो लेके आएंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। धन्यवाद, जय हिंद।